तो Hello फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है Techvlog Pallav चैनल पे। मैं पल्लव श्रीवास्तव आप सबों के पीछे एक बार फिर से आया हूं और आज का वीडियो जो है वो बहुत ही खास है आप सबों के लिए। और आज के वीडियो के बात करेंगे कि महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी द्वारा नया सर्कुलर जो है वो जारी किया गया है, तो उस सर्कुलर में क्या है उसके ऊपर बात करेंगे और क्या उसका प्रोज है और क्या उसका कॉन्स है उसके ऊपर भी जो है हम लोग आज बात करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं आपको टेक्निकल जो है वो इश्यूज आ रही होंगी, तो लास्ट तक ये वीडियो देखेंगे तो आपको जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए इस वीडियो को जो है हम लोग शुरू करते हैं।
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
तो वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले जो है कुछ क्वेश्चन आंसर के जो है हम लोग सवाल जवाब जो है वो ले लेंगे। बहुत सारे लोगों ने बहुत सारा सवाल किया है तो उसके सवाल का जवाब मैं एक एक करके दूंगा। तो सबसे पहला सवाल जो है वो पूछा जा रहा है कि PhD entrance and syllabus, PhD में जो है वो एंट्रेंस होगा या नहीं होगा या उसका क्या सिलेबस है। तो मैं एक बात बताता चलूँ आप सबों को कि अब जो है नेट JRF जो है वो कंपलसरी नहीं है PhD के लिए, तो आपको PhD का जो है वो एग्ज़ाम देना जो है वो कंपलसरी है। आपको 50% जो है मार्क्स ऑब्टेंड करना रहता है PhD में एडमिशन लेने के लिए। तो PhD में जो है वो एग्ज़ाम होगा और कैसे कंडक्ट होगा ये यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसको बताएगी। सिलेबस अगर आपको PhD का जानना है तो आप ऑफिशियल साइट पे चले जाएं MGCUB के, वहाँ से आप जो है PhD की सिलेबस जो है आप डाउनलोड जो है वो कर सकते हैं। तो PhD के बारे में मैंने बता दिया। फिर दूसरा सवाल है कि ग्लिच आ रहा है, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारा सवाल किया है कि मेरा फॉर्म जो है वो फिलअप नहीं हो पा रहा है, या PhD वाले लोग, बहुत सारे लोग जो है वो बोल रहे हैं फॉर्म फिलअप नहीं हो पा रहा है, पैसा जो है मेरा कट गया है, उसका क्या होगा क्या नहीं होगा। तो ये एक तरीके का ग्लिच है, इंटरनेट ग्लिच है। बहुत सारे लोग जो है वो फॉर्म फिलअप कर रहे होंगे तो उसके कारण जो है वो जो कभी कभी जो है इंटरनेट कनेक्टिविटी या सर्वर जो की वजह से जो है वो ग्लिच आ जा रहा होगा। तो मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि अगर ग्लिच आ रहा है तो उस फॉर्म को जो है थोड़ी देर बाद जो है वो फिलअप करना शुरू करें, फिर उसके बाद जो है आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। फिर भी अगर आपका फॉर्म फिलअप नहीं हो पा रहा है या पैसा कट गया है तो आप जो है मेल करके यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के पास आप मेल कर सकते हैं, उसका जवाब जो है यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन जो है आपको देगा।
फिर तीसरा सवाल है कि स्कॉलरशिप मिलता है या नहीं पीएचडी में। पीएचडी में स्कॉलरशिप ज़रूर मिलता है। जो जो बच्चे पीएचडी में जो है एडमिशन लेते हैं उसको स्कॉलरशिप जो है वो ज़रूर मिलेगा। क्योंकि ये विश्वविद्यालय नया है तो थोड़ा जो है लेट हो सकता है, लेकिन आपको जो है ज़रूर से ज़रूर जो है स्कॉलरशिप जो है मिलेगा। तो चलिए आज के मुद्दे पे आते हैं हम लोग। सबसे पहला मुद्दा जो है नया सर्कुलर जो है विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा जो है वो जारी किया गया है। तो उस विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा जारी किया सर्कुलर में सबसे पहला बात जो है डेट को जो है वो बढ़ा दिया गया है। आप सबको पता है कि डेट जो है 31 जुलाई तक रखा गया था, उसको बढ़ा के जो है वो 16 अगस्त तक कर दिया गया है। सबसे पहला अपडेट जो है आपका ये है कि जो जो लोग जो है फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं वो फॉर्म फिलअप आप कर सकते हैं 16 अगस्त तक, ठीक है। उसके बाद आइए सबसे महत्वपूर्ण जो है वो बदलाव आपका जो ये निर्णय लिया गया है वो मैं बताना चाहता हूँ कि अब मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था कि यह दो ऑप्शन रहेगा आपके पास, या तो एग्जाम होगा नहीं तो आपका जो है मेरिट बेस पे आपको जो आपका जो है वो सिलेक्शन किया जाएगा। यूनिवर्सिटी प्रशासन द्वारा ये साफ साफ बता दिया गया है कि यूजी और पीजी में जो है जो भी स्टूडेंट्स जो है वो पार्टिसिपेट या एग्जाम ये लेना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, उनका जो है एडमिशन जो है वो मेरिट बेस पे होगा। मेरिट बेस पे कैसे होगा वो मेरा पिछले वाला जो है आप वीडियो देख लें, और उसका मैं एक स्क्रीनशॉट भी जो है इस वीडियो में जो है वो डाल दूंगा, आप सब जो है वो देख सकते हैं। यूजी पीजी आपका जो है यूजी में अगर आप एडमिशन ले रहे हैं 10th 12th के मार्कशीट के बेसिस पे होगा। अगर आप पीजी में एडमिशन ले रहे हैं तो ग्रेजुएशन के बेसिस पे होगा, और बाकी सब 10th 12th के बेसिस पे होगा। और बाकी सब जो है को करिकुलर एक्टिविटी और बाकी सब जो चीज़ें मैंने बताई है वो आप देख सकते हैं पिछले वाले वीडियो में। उसका जो है आई बटन में मैं जो है वो लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से जो है चेकआउट कर लेना। एक और बात, इसमें एक्सक्लूड किया गया है एमफिल और पीएचडी को। एमफिल और पीएचडी से मेरे पास बहुत सारे सवाल आएंगे कि एमफिल पीएचडी का क्या, एमफिल पीएचडी का क्या। तो मैं बता देना चाहता हूँ कि एमफिल और पीएचडी एक्सक्लूड है। आपको एमफिल और पीएचडी में एग्जाम देना जो है वो कंपलसरी है, इसमें कोई भी बाधा नहीं होगा। अभी इसके ऊपर जो है एमफिल पीएचडी के ऊपर अभी किसी तरीके का यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा जो है निर्णय नहीं लिया गया है। उसका निर्णय जैसे ही आएगा मैं आपको जो है अपडेट करूंगा, ठीक है। उसके बाद अब मैं बताना चाहता हूँ कि which applicant is not eligible for admission, ये भी आपको जानने की ज़रूरत है। पिछले वाले वीडियो में मैंने ये बात बताई है, तो आप सब जो है जाके चेकआउट कर लें। उसका एक स्क्रीनशॉट भी मैं जो है यहाँ पे जो है वो डाल दूंगा। जितना भी मैं चीज़ बता रहा हूँ वो सब जो है यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा जो है वो लिया गया है। तो आप जितने भी ये चीज़ें अगर चेकआउट करना चाहते हैं तो आप यूनिवर्सिटी वेबसाइट पे जाके चेक कर लें। यूनिवर्सिटी वेबसाइट है mgcub.ac.in, mgcub.nic.in पे जाके जो है आप चेकआउट कर सकते हैं। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट फैसला जो लिया गया है यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा कि यूजी पीजी में जो भी एडमिशन ले रहा है, यूजी पीजी में जो भी एडमिशन ले रहा है उसको जो है अपने मार्क्स के साथ साथ जो है अपना जो मार्कशीट है उसको भी जो है आपको अपलोड करना पड़ेगा। जैसे कि 10th का मार्कशीट, 12th का मार्कशीट और ग्रेजुएशन का लास्ट ईयर का मार्कशीट अगर आप पीजी में लेते हैं तो इसमें बहुत सारे निर्णय जो है, जैसे ग्रेजुएशन का लास्ट ईयर का मार्कशीट बहुत सारे लोगों ने जो है एग्जाम नहीं दिया होगा उसका मार्कशीट, तो उसके ऊपर विश्वविद्यालय प्रशासन को जो है वो सोचना पड़ेगा कि इसका जो कैसे निर्णय निकाला जाए। MGCUB में खुद ही अभी एग्जाम नहीं हुआ है, तो जो लास्ट ईयर का जो BSc या BA के जितने भी स्टूडेंट है वो लास्ट ईयर का रिजल्ट जो है वो कहाँ से ले आएंगे, इसके ऊपर जो है विश्वविद्यालय प्रशासन को सोचना पड़ेगा। और कोविड-19 का जो है ये सिचुएशन चल रहा है तो उसमें क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि विश्वविद्यालय प्रशासन को जो है वो सुधारनी पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊँ और उसके क्रिटिकल व्यू पे हम लोग चलें तो इसके लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताएं कि इस वीडियो को बनाया जाए या नहीं बनाया जाए। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो विश्वविद्यालय प्रशासन ने कह तो दिया है करने के लिए, लेकिन अपना जो विश्वविद्यालय जो वो खुद चला रहे हैं उनके ऊपर जो है वो अमेंडमेंट उनके ऊपर वो खुद वो लागू नहीं कर पा रहे हैं। यूजी पीजी में आपको मार्कशीट अपलोड करना है, जो भी बच्चे जो अपलोड कर चुके हैं, जो भी फॉर्म फिलअप कर चुके हैं, अगर हो सके तो उसमें आपको सुधारने का जो है वो ऑप्शन मिल रहा होगा, उसमें जाके आप फिर से जो है आपको अपलोड जो है वो करना पड़ेगा अपना मार्कशीट। तो जो ये आज का जो है वो सर्कुलर MGCUB द्वारा निकाला गया है और मैं इसका जो है इलेबोरेट आपके सामने कर दिया हूँ। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इससे और क्या जो क्रिटिकल व्यू है उसको आपके सामने लाया जाए तो आप कमेंट करके जो है वो ज़रूर बताएंगे हमें। और अगर आपको इतना करने के बाद, इतना वीडियो बनाने के बाद भी अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो मैं अपना जो व्हाट्सएप नंबर है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सब वहाँ से जो है मुझे मैसेज जो है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर हिट करें। जय हिंद, वंदे मातरम।